ओके तो टुड़े वे अर्ट लेर्ण अबाट वर्नियर क्यालिपर्स और बहुत मेहनत किया मैंने इस क्लास के लिए ठीक है तुम लों को नजर आएगा इस क्लास में तो घ्यान दो और समझ में आएगा सब फंडे क्लियर होंगे वर्नियर के इन फाक्ट यह टॉपिक होता है सब्सक्राइब उने वर्नियर को कहते हैं तो यह में पर एक है तो यह है इसके उपर एक अधे डिख रही होगी एक एक मिलीमिटर की जेनली एचिंग रहते हैं यहां पर और इन्चेज में भी कई लोग काम करते हैं तो दूसरी साइट में आएचेंगे यह जोगा है और दूसरे से जुड़ा हुआ और यह दूसरी स्केल क्यां यह जो इसपो वर्नियर स्केल और जो भी चीज़ को हमें मैजर करना होता है उसको इन दोनों जॉस के बीच में हम इसको दबाते हैं और उसके बात फिर क्या होता है जो भीडिज करते हैं वह सारी बात बात में आरे है अभी इस slide का परपस है कि समझ में है कि क्या-का चीजें में तो यह लोकिंग प्रूइब लॉकिंग इसलिए है कि मानलो आपने कोई रीडिंग ली और मानलो अपने उसको अपने रेजिस्टर में नोट नहीं किया लेटर से और अगले दिन आपको वहीं से स्टार्ट करना है ठीक है इसे बाहर की तरफ उसको खीचेंगे हम लोग ठीक है और नीचे वाले जो एक्स्टर्नल जॉस्ट ग्लास का उट्र डायमेटर लेना है तो इंटर्नल जॉस्ट करेंगे समझ में आई बात के नहीं इंटर्नल डायमेटर और फिर देप्ट मेशरिंग ब्लेड है यहां पर तु यह जो प्रोजेक्शन है जैसे जैसे तुम यह जो आणिः को बाहर की तरफ निकलते जाएगा जब्ली को नि चुँु जा रहा है उसको तुम बाहर की तरफ ले अर इसके बाद फिर देखलो समझ में आए है कि वर्नियर के पार्डस क्या है अब यह जो है तो किस तरह से है अंप माइड यहाँ जैसे मागनेट का डायमेटर ले तो इसके भीच मैंड साल makes लिपके और इस से सबस् Bubami निकालना है है। तो अगली स्लाइड पर चलते हैं हम लोग फिर, अब वर्नियर क्यालिपर का हम सीमिलेशन करने वाले है यही हम लोग एक्षियल में यह वर्नियर है और इसका यूज करके हम लोग रीडिंग्स निकालने वाले तो देखो जब वर्नियर के jaws में कुछ भी नहीं रखा है हमने तो इस तरह की situation होती है जैसे यहां पर दिख रही है वर्नियर के jaws में कुछ भी नहीं है तो यह दोनों jaws जुड़े हो है और क्या देख सकते हैं यहां पर कि वर्नियर स्केल का जो zero mark है वो main scale के zero mark से जुड़ा हु सब्सक्राइब करते हैं तो वर्नियर का heart division कितना हो जाएगा 0.9 mm इतनी बात समझ में आई सब्सक्राइब करते हैं तो मेरा पूरी तरह से बंद है तो वर्नियर के जो एचिंग से उनके coordinate क्या होंगे पहला हमार 0.9 पे होगा दूसरा 1.8 पे होगा तीसरा 2.7 3.6 समझ में आ रही बात कि नहीं और main scale के coordinates क्या होंगे 0 1 2 3 4 अब देखो main scale का जो first coordinate है वो 1 पे और वर्नियर का first coordinate क्या समझ में आ रही बात कि नहीं इसका मतलब क्या है इसके jaws में अगर मैंने पॉइंट वन की चीज़ पसा दी तो वर्नियर exactly .1 shift तुझे है इसका मतलब क्या है मेरा first वर्नियर का division match करने लेगा आई आई बात समझ में कि नहीं तो वर्नियर का second coordinate है वो क्या है 1.8 mm जबकि main scale का second coordinate क्या है 2 mm तो इसका मतलब क्या .2 mm का difference है ऐसी वर्नियर के third coordinate और main के third coordinate में कितना difference है 0.3 mm and so on तो अब इसका मतलब क्या है अगर मैंने .6 mm की चीज़ मसाद इसके बीच में तो कौन सा division match करेगा वर्नियर का .6 mm की चीज़ पसादी तो कौन से division match करने लगएगा 6 division match करने लग जाएगा क्यों क्योंकि सोचो अभी जब 0-0 match है तो वर्नियर का 6 division का coordinate क्या है .9 into 6 राइट 5.4 mm पे होगा राइट वर्नियर का 6 division और main scale का 6 division का पे होगा 6 mm पे तो वर्नियर का 6 division है वो main scale के 6 division से कितना पीछे है .6 mm पीछे समझ में प्रिंसिपल वर्नियर का तो इसका मतलब क्या अगर इसमें .6 mm की चीज़ exactly फसाओंगा मैं तो क्या होगा तो इस तरह से हम अच्छा फिर क्या होगा ऐसे .9 mm की फसाओंगे तो 9 division मैंच करेगा और exactly 1 mm की चीज़ फसाओंगे तो फिर क्या करेगा फिर जैसे आप देको 0 और 10 डिविजन एग्जाटली मैंच करेंगे तो फिर क्या होगा अब 1.1 mm की चीज़ डालोगे तो क्या होगा तो क्या दिखेगा तुमको जो वर्नियर का 0 है वो में स्केल के 1 के मार्क से तुम के राइट में चला जाएगा मैंच कर जाएगा रूनियर का 2 डिविशन एक्जाटली मैच कर रहना मुझे तो अभी देखें च्जाटली माच कर गया 0 3 mm । थर्ञजमाच कर गया ठीक है 0.4 mm पर आट篇जिएटवेशन ऑर फिर चैनल दूपारा से मैच कर जाएगा इस इत नॉट तो अभी कै know हमारी डिडिंग एडखाकली वन नमें मैं और वर्णियर का 0 मैंइन स्क accompany माइट से भी माच कर रहा ठीक है अब क्या होगा अब 1.1 की चीज़ पसाऊंगा तो क्या होगा फिर से मेरा फस्ट डिविशन माच करने लएगा क्यों क्यों कि अभी देखो वर्णियर के कॉडिनेट्स क्या है 1.9 है ना फिर 2.8 इंस तरह से से चलेगा ना मतलब 1.9 के मल्टिपल्स और वह में स्केल के कॉडिनेट्स के हैं 1.1 के मल्टिपल्स तो फिर से 1.1 की चीज़ पसाऊंगे फिर से फस्ट डिविशन माच कर जाएगा समझ में आई बात की नहीं ठीक है तो यह हम लों का तो अभी क्या है अभी जैसे मान लो इस समझ में आई बात की नहीं जैसे 1.3 मों को फिर से 3rd division माच करेगा राइट यह बात समझ में आई सभी को की नहीं पक्का क्लियर है तो अभी जैसे मेरे को गैस करना अभी कितना रीडिंग है तो अभी तुम लोग अंदाजा लगाओ खुद से सोचो कितनी रीडिंग है अभ संब्सक्राइट वह हम देखें गे वर्नियर का जो सीरो है वह में इसकेल के कौन से मार्क को क्रॉस कर चूका है तो यहां पर में इसकेल के सिक्स दिविजन को क्रॉस कर चूप है ना तो यानि रीडिंग हमारी क्या वह जोई 6.4 मैं संभी बात की नहीं एक और रैंडम ले लगा जैता हूं हां इसमें बताओ बेस्ट एस्टिमेट क्या लग रहा तुमको कितनी अभी रीडिंग होनी चीए सब लोग बताओ कितने अभी रीडिंग है इसकी हुँ सोचो तो वर्नियर का 0 कहां पर पहुंचा हो देखो 1234 तो 24 को तो क्रॉस कर चुका तो इस डेफिनिटीव पॉइंट सम्थिंग राइट 24 पॉइंट सम्थिंग अब 24 कितना है तो देख सकते कौन सा डिविजन माचिंग देख रहा है वर्नियर का मुझे जो है थर्ड डिविजन बह यहां पर देखने से चीए मेरे स्क्रीन पर बहुत अच्छा रेजिविशन हो सकता है तो तो कितना हो जाएगा सम्थिंग पॉइंट तो कितना रीडिंग हो गया 24.3 तो क्लियर है यह सभी को एक और दूं प्राक्टिस के लिए ठीक है एक और प्राक्टिस करो जल्दी से द वैसे तो 31.something तो कौन से दिविजन माचिंग लग रहा है और यह हो लिसकता है तो इसका मतलब क्या बीच में भी कुछ हो सकता है या तो यह यह जानि है क्या यह 31.4 मेरे को लग रहा है पूर दिविजन अच्छा माचिंग दिख रहा है मुझे तो इस नियर 31.4 बड़ इट तो कोई भी अगर रीडिंग जरूई थोड़ी नहीं 31.4 एक्जाक्टी हो 31.45 होगी तो क्यो होगा ऐसा दिखेगा तो दो बच्चे डिसेगरी करेंगे एक बोलेगा मज़ें यह माचिंग दिख रहा है दूसरा बोलेगा मुझे यह माचिंग दिख रहा है बट ठीक है बट बट यह जरूरी नहीं कि 10 और 9 नहीं हो यानि यह भी हो सकता है कि कुछ तुम देखो कि कुछ आर्बिट्रेरी टाइप के कुछ जैसे एक्जिस्ट करेंगे जहां पर वर्णियर के 4 डिविजन में स्केल के साथ डिविजन से मैच करेंगे तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे वहां पर देखो अभी भुत ध्यान से शुन नहीं का प्रिंसिपल समझाने जा रहा हुए तो वर्णियर का प्रिंसिपल है क्या बेसिकली तो मुझे च्छिए ओती होती है में स्केल के जीरो से लेके वर्णियर के पर तक मेरी अप टंय रहिए जिए मुशार लें तो उस ल कि उतनी दो लेंग्ट हाई है ना उसके अलावा जहां पर में स्केल का नियरेस डिविजिन आ रहा है उससे वर्णियर के जिरो तक कुछ एडिशनल लेंग्ट और है जिसको मुझे एस्टिमेट करना है तो मान लो वह लेंग्ट मेरी एक्स है समझ गए में स्केल के जिरो से लेके वर्णियर के जिरो के जिस्ट पहले जो में स्केल पर मार्क आ रहा है वहां तब की तो लेंग्ट में सीधे पढ़ पा रहा हूं उसके बाद जो एडिशनल लेंग्ट है अच्छा उस लेंग्ट को मैं मान लो कुछ बोल देता हूं उस लेंग्ट को लेके वर्नियर के 0 तक कुछ additional length और उसको मैं x बोल दिया तो मेरे को estimate क्या करना है मुझे l plus x estimate करना है समझ में आ रही है बात कि नहीं तो let me draw a little bit तो क्या कर सकते फिर मैं पॉंडू कर दूँगा तो let me just draw it a little bit तो देखो मेरे को estimate तो यहां से यहां तक करना है इदर से लेके इदर तक की length ऐस्टिमेट करनी है तो मेरेको इधर से लेके यहां तख मुझे पता है कि यह कितना हो गया किए यहां तक मेरा हो गया, यह 30 से 29, 28 तो हो गया, उसके आद यह 28 प्लस X सम्थिंग है, जिसको मैं एस्टिमेट करना चाहरा हूँ, है ना, तो वो X क्यासे एस्टिमेट करूँगा, हवा में हांगिंग तो ऐसे एस्टिमेट नहीं कर सकता है, लेकिन मुझे पता है, 28 प्लस X प्ल यहां तक यह लेंग्थ है, जिसको की मैं क्या बोल सकता हूँ, अब में स्केल से उस माचिंग डिविजन तक की टोटल लेंग्थ है, उसको मैं एल डाश बोल सकता हूँ, समझ में आई बात की नहीं, मैं उस लेंग्थ को में स्केल से भी देख सकता हूँ, उस लेंग्थ को वर्नियर की साइट से भी देख सकता हूँ तो वर्नियर के हिसाब से मैं देखता हूँ तो कितना आता है मेरा 28 प्लस X प्लस जितना वर्नियर स्केल डिविशन हुआ is equal to main scale division या इन जेनरल अगर मैं बोलूँ इस 28 को मैं L बोल दूँ तो L प्लस X प्लस मान लो एन एस वर्नियर डिविशन माच कर रहा है तो इसको मैं बोल दोता हूँ small n VSD is equal to वहाँ पर main scale का भी कोई division होगा तो उसको मैं बोल देता हूँ capital N that should be equal to capital N times main scale division यह equation समझ में आई सभी को कि नहीं वहाँ पर main scale का 23rd division है 24th division में स्केल कोई division तो होगा जहां पर matching हो रही है तो जितने main scale के divisions हो यह वहाँ तक वो किसके बराबर होगा L प्लस X प्लस वर्नियर का जो matching division है आई बास में नहीं कि नहीं उसी link को मैंने दो तरह से estimate किया तो now you have an equation in X समझ में आ रहा है कि नहीं और इस equation को मैं X के लिए हमेशा solve कर सकता हूं अब फरक नहीं पड़ता मेरा 2 में 3 fit कर रहे है 3 में 2 fit कर रहे है 4 में 7 fit कर रहे 13 में 11 fit कर रहे जो मर्जी fit कर रखता हो होगा क्या कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो coincide कर रहे है कोई साइडिंग में कुछ तो में स्केल का डिविशन है एक्जाक्ट वह क्यापिटल लेने मेरा ठीक है वर्नियर का जो मैचिंग डिविशन है उसको small n बोल दिया हमने कोई ना कोई डिविशन तो मैच कर रहे है तो और में स्केल का 0 पे 0 जहां तक क्रॉस कर गया वह यह त पड़ सकता हूं था व्यक्ट प्लस अबिशनल लेंग द अएक्स प्लस जतना वर्नियर गए थुरह तक डिविशन की लेंग तो यह एक्वेशन चलिरत पूरा वर्नियर समझ में आगा यह ईक्वेशन सभी को ओ दो बोल दो क्लिर अब जैसे समझो कि मानलो अभी मेरे को इस यहां पर मुझे क्या समझ में आ रहा है तो यहां पर 11 mm मार्क तो क्रॉस होई चुकर 11 mm तो है अब मुझे 11 mm से लेके वर्नियर के जीरो तक एक्स्ट्रा डिस्टेंस है कुछ X जिसको मेरे को एस्टिमेट करना है ठीक है तो उसको X मान लिए 11 प्लस X की वाल oppose opiniory a actual reading ंए तो 11 प्लस X और यहां पर देखो HOW Mexican division old je約 मुझे मैच जो by क्विष्ट लग रहा है यहां प्लस च्वींड़ाइं ठीक है तो 11 प्लस X प्लस sixli वर्नियर स्केल डिविजन्स वो यहां तक की लेंग्ट हो गई यहां तक मैंचिंग डिविजन और डाट इस इकल टो में स्केल पर किते डिविजन्स होए 6 तक तो यहां पर देखो 15 16 17 तो मैं क्या बोलूंगा 11 mm एक स्केल दिविजिंस एकल दो 15 15 17 में स्केल इविजन्स तो अब इसका यूज करके मैं एक्स में अज़िकल्य निकाल कर पांगा और नॉंसलेद वर्नियर एक सारी है यह समझ में आया गिनीड़ अग्यकर निकने कर सकता हूं धिक infringement तो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग एक सिकंट यहां पर देखो जैसे लेंक्ट क्या होगी जब 0-0 मैच कर रहे हैं तो कोई खुछ भी नहीं है अब इसको जितना विड्द तुम अंदर फिट करते जागे उतना 0-0 के बीच में ग्याप होता जाएगा तो इसका हमारी जो रि 6 7 8 8 mm तो होई चुका है और इसका वर्नियर 8 mm मार्क से एक्स और आ गया वह एक्स मुझा निकालना तो 8 mm फ्लस एक्स ठीक है एंड प्लस सम्टिंग तो कहां कौन सा डिविशन माच कर रहा है हमारा मेरे को वापास सेवेंथ डिविशन माच करता दिख रहा है तो 8 प्लस एक प्लस 7 वर्नियर डिविशन इस इक्वल टू में स्केल का कौन सा डिविशन आया देखो सेवेंथ पर वो आया मेरा मेंस केल पर 15 था रहे गया हां तो इस एक्स में एक्वेशन आ जाए है तो नौन्स्टैर्अर्ट के लिविवी माच वर्नियर वन्यर के लिविशन कर पाऊ ठीक है अभी पे very careful attention मैं कुछ important बात बोलने जा रहा हूं कई बार किया non-standard verniers तो मैं देखने को मिलेंगे तो इसमें तो क्या किया था मैंने vernier division को 0.9.9.9 के पे लगाया था मैंने ठीक है तो 0.9 के लगाया तो क्या हुआ जब 0-0 मैच कर रहा तो पहला डिविजन 0.1 पीछे दूथरा डिविजन 0.2 पीछे दूथरा डिविजन 0.3 पीछे और सो अन निरस में इसी में मैं वर्नियर डिविजन को 0.9 mm ना करके मैं 1.9 mm कर दूँ तो भी मेरा काम बन जाएगा बिल्कुल बन जाएगा कैसे अगर मान लो 0.9 के जिए 1.9 mm कर देता यानि जितना में स्केल का डिविजन उतना और अडिशनल मैं आड़ कर दूँ वर्नियर डिविजन के अंदर तो भी मेरा काम चल जाएगा सो चों क्यों कि 1.9 कर दोगे तो पहला एचिंग काम पे होगा 1.9 पे होगा तो में स्केल के नियरेस डिविजन से कितना पीछे पॉइंद वह भी पीछे होगा इसका 1.9 का डबल कितना हुआ 3.8 तो वह 5.9 नाक से पीछे होगा बात समझाए कि ने फिर उसके बाद 1.923 वो क्या हो गया 5.7 वो 67 मार्क से 0.3 पीछे होगा तो इसका मतलब क्या है मैं इसको 0.9.9 की एचिंग ना कर गए मैं 1.9 की एचिंग भी कर सकता हूं तो 1.9 की एचिंग करूंगा तो क्या हो जाएगा मेरा मेरे 10 वर नियर डिविजिएंस जो से माच करेंगे इस इत नॉट और फिर भी आएगा आई बाद समझ में कि ने फॉर डाट माटर 1.9 की जाएगा मैं क्या कर दो 2.9 की एचिंग कर दू तो भी काम चल जाएगा इस इत नॉट में स्केल डिविजिन का जो भी में स्केल डिविजिन उसका इंटीजर मुल्टेपल प्लस .9 कर दू तो इस ब्रणेंट की जीडि जैसा काम करेंगे आई बात की नहीं सभी का लीजट पांड किया हो जाएगा पॉइंट वनदो है तो अब यह वय व्यांत तो आप बरें नियर का निकालना इख यहां पे स्केल पर जित्ते जित्ते पर यहां पर 0.9 पर वर्णियर की हो रहा यह तो अरिन का फॉर्णिय मेरी का हो जाएगा यह समझ में 1.9 वाली बात समझ में 1.9, 2.9, 3.9 यह सब वर्णियर एक जैसे काम करेंगे और स्टैंडर्ड वर्णियर की तरह से त्योरी उसमें लगा सकते हो और नहीं लगाना है तो वह x वाला तो हमेशा चलेगा क्या मानोगे जहां यहां तक क्या गरोगे यहां तक लोगे ल प्लस x फ्लस सम्थिंग वर्णियर डिविजिजिंग इस इपल तो में इक्वेशन तो हमेशा हम निकाल सकते हैं तो यह एक्वेशन बना रहे है यह हमारा वर्णियर का प्रिंसिपल है समझ में आई बात कि नहीं एक अन्नोन क्लिवरेध लोगल में जीरो एरु को कैसे हैंडल करने तो पहली बाद तो जीरो एररर आख एस सकती है तो जैसे मान लोगल वर्णियर क्यालिपर में कोई स्टिकी सी चीज तुमने ना पी लिटस से जो भी ओभी तो पर विटफ चिपक जाएगा इस It not for whatever reason वोड को ना पर तो क्या होगा वर्णियर के उपर चिपक जाएगी अब जॉस को पूरी तरह से क्लोज करोगे तो तो भी पर्फेक्ट मैचिंग तो नहीं होगी नियुक्त की तो जब पूरी तरह से वर्णियर का जिरो जिरो जब आनी चाहिए तब क्या रिडिंग तो इस केस में जैसे हम इसको देखें तो देखें तो वर्णियर का बढाई कि जेखें से तरह की एरर को हम क्या करते हैं पॉस्टिर ज इल्ड़ इसकी र Venice साइंड पर क्योंकि इसकी रीडिंग हायर साइड पर इसको फूर्थ लग रहा ERrier I तो इसका मतलब वर्णियर की रीडिंग अभी कितनी है 0.4 समझ में आई बात कि नहीं वर्णियर की रीडिंग कितनी अभी 0.4 तो इसका मतलब क्या है जो भी मैं इसके अंदर जॉज में फसाओंगा चीज उसकी रीडिंग इससे 0.4 प्लस करके आएगी जब 0 आना चाहिए तो प्लस 0.4 दे रहे तो 1 आना चाहिए तो 1.4 देगा 1.3 आना चाहिए तो 1.7 देगा समझ में आई बात कि नहीं तो इसलिए क्या करेंगे इसके अंदर जॉज में फसाओंगे कोई भी चीज जो भी रीडिंग आ रही हो उसमें से मैं 0.4 माइनस कर दूँगा जो भी 0 यह उसक और मैसें तो यह इस तरह की कंफिग्रेशन आ रही है तो बता सकते हो भी 0 कितनी है इसमें अभी कौन सा माचिंग लग रहा तुम लों को कौन सा माचिंग लग रहा बोलो इसकेंड और थर्ड के बीच में मैंने कर दिया अच्छली वैसे मुझे थर्ड ज्यादा अच्छा म अभी बतानी हैमारी बता है और नार्मल रीडिंग कितनी यह और फिर उसको करेक्ट करके बताओ नॉर्मल रीडिंग कितनी है बोलो अभी 25.5 है नॉर्मल रीडिंग है ना तो कितनी हो जाएगी हमारी 25.2 तो समझ में है ना पॉस्टिव जीरो एरर कैसे हैंडल करने है एक सिकेट इसके बाद हम लोग बात करतें नेगेटिव जीरो एरर की तो नेगेटिव जीरो एरर क्या है अब मानलो जॉस घेस गए जैसे लेटस से ओवर अ प्रोलॉंड पीरिड या तो यह वह सकता है कि वर्नियर में कोई तो अब इस केस में जीरो एरर कैसे एस्टिमेट करना है तो हमारा तरीका क्या है हम में स्केल की रीडिंग लेते हैं हम देखते हैं में स्केल के कौन से मार्क को क्रॉस कर गया है और उसके बाद देखते हैं कि कहां पे मैचिंग हो रही है तो यहां पे जीरो के लेफ्ट में मैंने सिखेओं 뭔 इमार्म मार्क अबस हो और इसमें जो मैंच कर रहा है वर्णियर का उसके हैज से इंच लग तुम हो को मेरे को second पर्णियर का third division best match लग रहा है मुझे third division मेरे को matching लग रहा है तो main scale rating होगई minus one mm और third division match कर रहा है तो plus point three to minus one plus point three कितना हुआ minus point seven तो मेरी कितनी आगई zero error minus point seven आगई आई बासमें की नहीं ठीक है main scale पर mentally imagine कर सकते हैं कि एक minus one mm का mark होगगा फिर minus two mm का minus तो एक तो यह टेक्निक हो गई कि माइनस टू माइनस त्री के मार्स लेके हम फिल्कुल स्टैंडर्ड थेरी की तरह से हम लगा सकते आर फिल्कुल से लेके मेंस के जिरो तक कुछ अन्वन डिस्टन्स है जो मुह गेशन करना है तो मानलो एक्स क्या करोगे उपकर से डिक research लेते विशे से लें इल्युंब से लेके मेन स्केल का जो माचिंग डिविशन उधर तक की लेंग कितनी हो जाएगी एक्स प्लस टू एमेसडी एक्स टू एमेसडी इस इपल टू वर्नियर का कौन सा वर्नियर का थर्ड तो इस इपल टू थ्री लिएसदी समझ में आई बात की नहीं एक्स प्लस टू एमेसडी इस इपल टू टू थ्री विएसडी माचिंग पॉइंट टक हमने दोनो डिस्टेंस निकाल लिए उपर से और नीचे से अब इसका यूज़ करके एक्स के लिए सौल कर लेंगे तो उससे जीरो एरर आ जाएगी तो लॉजिक भी समझ में आना चाहि है तो से करोगे तो एक्स प्लस क्या लिखोग है एक्स प्लस टू म कि इसका रहा हूं मैंश को मायरम साधैन की प्ञाें एक्स ज्वार। कि मान लो जी इरो-से लेकर मेंЙ Н्क स्केल के जीरो तक यह दिस्टेंस लेटस से वह मेरा से ठीक है अब मांचिंग डिविजयसं कहां पर हमार तो मेंस उसी को क्वूंसा का त्थिसेंट कर रहे हो तो X plus 2 main scale division, यह matching division तक की length हो गई, vernier के 0 से लेके, उस matching division तक length कितनी हो गई, X plus 2 main scale divisions, वो हमारा क्या हो जाएगा, अब directly vernier के तुरू देखो गई, तो वो vernier का 3rd division आ रहा है वहाँ पर, तो is equal to 3 VSD हो गया, बात समझाएगी कि नि, तो अब X में equation आ गई कि नि, इसको solve कर लो X के लिए तो हमारे पस 0 error आ जाएगी, method समझ में आया है कि नि, अब यह इसमें यह है कि minus 1 जो minus 2 भी हो सकता, minus 3 भी हो सकता artificially, तो उसके लिए फिर question में हमें extra information देनी पड़ेगी, कि वर्नियर में ऐसा, यह language किस तरह से पता चलेगा कि minus 1 से 0 के बीच में error है, या minus 2 से minus 1 के बीच में, तो वो ऐसे पता चलेगा कि वर्नियर का 0 left में था, और 1 M की चीज़ मसाई तो right में आ गया, इसका मतलब क्या है, 1 M की चीज़ मसाई तो अभी भी left में है, 2 M की चीज़ मसाई तो right में है, तो इसका मतलब कि माइनस 1 से minus 2 के बीच में 0 error है, तो उसके हिसाब से हम लोग calculate कर लेगी, तो negative 0 error कैसे handle करने सभी को समझ में आया या नहीं है, हाँ, एक second just, यहाँ पर मैं X बोल किसको रहा हूँ, X मैं बोल रहा हूँ, वर्नियर के 0 से लेके main scale के 0 तक जो length है उसको मैं X बोल रहा हूँ, वही तो मुझे estimate करना वही मेरी 0 error है, तो X plus matching division में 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 2nd division माच कर रहा है, तो यानि वर्नियर के 0 से लेके matching division तक की total length अगर उपर से मैं देखूं तो कितने हो जाती है, X plus 2 main scale divisions और उसी length को मैं directly नीचे वाले scale से देखूं तो वह तीन वर्नियर के divisions के बराबर हो गया, तो इसका यूज करके X में equation आगा ही कि नहीं, अब उस X को मैं solve कर सकता हूं, वो solve करोगे तो वही आ जाएगा जो वैसे directly आ रहा है, और directly देखोगे तो क्या है, minus 1 mm तो हमारा main scale reading है, minus 1 mm is the main scale reading जिकि minus 1 ये mark को cross किया हो है और third division match कर रहा है, तो क्या करते है, जो division match कर रहा है, उसको 0.1 से multiply करते है, आच करते है तो क्या हो जाएगा, minus 1 plus 0.3, यानि 0 error मेरी कितनी हो गई, minus 0.7 हो गई, और वैसे X calculate करोगे तो तो तुमारा plus 0.7 आएगा, वो minus interpretation की बात है, क्योंकि वो पीछे की तरफ है, इसलिए उसको minus 0.7 लिखूंगे, आक्री तो mod value को ये X बोल रहे हो न तो, उसकी length को X बोल रहे हो, तो X minus 0.7 नहीं आएगा, X calculate करोगे तो तुमारा plus 0.7 नहीं आजाएगा, तो समझ में आए ये सभी को, पक्का clear है, negative 0 error कैसे handle करनी है, ओके, इसके बात सिर आगे हम लोग बात करते है, retrograde vernier, तो retrograde vernier इतना popular नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी theory मालूम होने चीए, अपने exams में तो popular है ये, exam में तो पूछी सकते हैं, ठीक है, labs में इतना नहीं उसकरते, तो retrograde vernier कैसे काम करता है, अभी सब लोग is longer than the main scale division, ठीक है, retrograde vernier में क्या है, the vernier division is longer than the main scale division, यानि vernier division के coordinates क्या होंगे, main scale के तो 1 mm, 2 mm, 3 mm and so on चल रहे है, vernier के coordinates क्या होंगे, 1.1, 2.2, 3.3 and so on, इस तरह से चलेगा, ठीक है, समझ में आई बात की नहीं, हाँ, तो इसके divisions जो होंगे, 1.1, 2.2, 3.3 and so on होंगे, राइट और ऐसे ही 9.9 होगा, ठीक है, जबकि main scale के कहाँ चल रहे है, 1, 2, 3, 4 ऐसे चल रहे है, तो इसका जो 9th division है, 9.9 पे होगा, वो 10 वाले से 0.1 पीछे होगा, इसका 9th division जो है, अगले वाले main scale से 0.1 पीछे होगा, इसका 8th division, उससे अगला main scale division आ रहा है, उससे 0.2 पीछे होगा इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसमें 0.1 पीछे होगा, तो इसका 9th division मैच करेगा, इसका 9th division का जब 0 से 0 मैच करेगा, 9 division का कॉडिनेट क्या है, 9.9 mm, यानि वो main scale का 10 mm मार के उससे 0.1 पीछे, तो जब इसमें 0.1 की चीज़ पसाओगा, तो इसका 9th division मैच करेगा, जब इस क्योंकि 0 से 0 जब मैच करेगा, तो 8 division काँ पे, 8.8 पे, तो वो 9 mm से 0.2 पीछे, ऐसे 3 mm की चीज़ पसाओगा, तो 7th मैच करेगा, 0.4 की चीज़ पसाओगा, तो 6th मैच करेगा, तो अब मेरे को reading प्रिपेर करनी है, तो अब 0.8 से 0.2 कैसे आता है, 1 में से subtract कर गया आता है, 0.8 से 0.2 कैसे बनता है, 1 में से subtract कर गया, तो इसको इसलिए subtraction वर्नियर भी करते है, तो इसमें तरीका क्या है, हम, instead of left, normally हम क्या करते थे, main scale का left division देखते थे, जो cross हो गया, और उसमें वर्नियर के हिसाब से add करते थे, normal वर्नियर में, इसमें क्या करेंगे, main scale का right division देखें अभी, यह बात समझ में आए कि नहीं, जब first, जब point one की चीज़ डालोगे, तो ninth match करेगा, यह सब को समझ में है न, coordinates के साब से, अब मानलो, इसके अंदर, यह letter से, अभी मेरे को reading पता करनी है, letter से, यह retrograde वर्नियर है, कौन सा matching लग रहा है, वसे तुमको अभी, कौन सा division best match मेरे को, वर्नियर का second division best matching लग रहा है, second best matching लग रहा है, तो इसका मतलब कि, अच्छा, अब second अगर matching है, तो हमारी reading क्या होएगी, बोलो second match कर रहा है, यह नी, point eight mm होनी चीज़, is it not, तो point mm कैसे बनाओगे, तो one mm का mark इसके right में, तो one mm minus two into point one कर देंगे, समझ में आई बात क करने, और या फिर अपना वर्नियर principle तो हमेशा ही यूज़ कर सकते हैं, एक unknown length हमें निकालनी है, तो यह क्या है, 0 plus x है, तो 0 plus x plus matching division तर देख लो कितने VSD हुआ, और उसको main scale से match कर दो, तो वर्नियर equation तो हमेशा ही लिख सकते हैं, पर अगर directly करने हैं, तो क्या दर होगे, subtraction वर्नियर में, right वाली reading लोगे, और matching division के साब से subtract करेंगे, समझ में आई बात सभी को, एक practice के लिए दूँ अभी question, ठीके, practice के लिए question ले ले लेते हैं, तो let us say, चलो इसके लिए बताओ अभी क्या reading होगी, कोई अच्छे से match करा दूँ पहले में, जो अच्छे से match कर जाए अभी बताओ इसकी reading है, सब लोग बताओ इसकी reading कितनी है, अभी, what is the reading, तो यहाँ पर देखो, कौन सा mark, ये 8 तो 9 में से कुछ subtract करना है, 9 में से कुछ subtract करना है, तो कौन सा division match करता है, तुम लोग को, कौन सा division match कर रहा है, first, second, third मुझे अच्छा matching दिख रहा है, third और fourth, तो ठीक है, चलेगा, ये देखो, अभी, ये, ये हम लोग के computer resolution की problem है, किसी को third matching अच्छा लग रहे है, किसी को fourth लग रहे है, actually, दो नहीं match करें, none of you is wrong, it is okay, क्योंकि ज़रूरी थोड़ी नहीं, exact three match करें, exact four match करें, बीच में भी हो सकता है, कुछ हो, इंफानि इसमस प्लेस त होती नहीं, तो बीच में हो ही सकता है, तो ठीक है, कोई भी मान लो, fourth मान रहे हो, या third मान रहे हो, fourth मान लेते हैं, fourth, I'll go with Somnath, ठीक है, fourth revision matching मान लेते हैं, तो 9 minus क्या करोगे, 0.4, तो 9 minus 0.4, यानी कितना हो गया, 8.6 mm हो गया, समझ में आया कि नहीं, एक और practice के लिए, क्या बोलोगे, हाँ, तो इसमें क्या देखोगे, 0 के राइट, वर्नियर के 0 का राइट वाला division क्या है, 20, तो अब 20 में से कुछ subtract करने हैं, 20 में से subtract क्या करने हैं, अभी देखो, matching division मेरे को fifth बहुत अच्छा match लग रहा है, तो 20 minus 0.5, कितना हो गया, 19.5 में हो गया, समझ में है, subtraction, वर्नियर सभी को clear हुआ, absolutely clear to everybody, subtraction, वर्नियर, समझ में आया न, ठीक है, चलो, फिर आप आगे, हाँ, just one second, तो I hope retrograde वर्नियर, अच्छे समझ में आगया, अगले idea पर हम लोग चलते हैं, ठीक है, आगे हम देखते, अभी यह देखो, यह हमारा क्या है, यह depth measuring के लिए नीचे हमने, इसको नीचे करते चले गए, जो वर्नियर वाला चोय, उसको नीचे करते चले गए, जब तक कि हमारा जो blade है, वो, जमीन को touch ना हो जाए, इसके तली को touch ना हो जाए, initially जो होता है, depth measuring blade, जिब jaws पूरे match होते है, तो वो बिल्कुल बाहर ने निकल रहा होता, exactly, end तक होता है, वर्नियर के, और जैसे जैसे उसको नीचे करते जाओगा, कभी नगभी वो depth को touch कर जाएगा, और उसके उस टाइम के हम देख लेंगे, कि reading कितनी है scaling की, वो हमारी depth आजएगी, समझ में आया कि ने depth measurement, अभी, ये देखो, ये मेरा question है, अभी इस question में मेरे को प total divisions कितने है, वर्नियर scale पे, 10 नहीं है, 10 तो गिंतियां लिखे हुई है, divisions 20 है, वर्नियर के, देखो ध्यान से, हर दो दो के बीच में एक है, marking, marking और भी है कि नहीं, बोलो, तो वर्नियर के 20 divisions हैं, है न, वर्नियर के scale पे कितने divisions है, 20, और main scale के कितने से ये match कर रहे हैं, ध्या 29 पे, हाँ, तो 10 से 49 हुआ न, यह, तो यानि, इसके 20 divisions उसके 39 में fit हो रहे है, is it not, वर्नियर के 20 divisions, main scale के, 39 में fit हो रहे है, तो least count कैसे निकलेगा, एक तो तरीका है, GCD वाला, दूसरा तरीका क्या है, देखो, तो नॉर्मली 20 में, 1920 वाला standard type का बनता है, जैनल एक एमम का फर 20 divisions, 19 main scale में fit हो रहे होते है, तो कुछ least count बनता, बो, 20 divisions, 19 में अगर fit हो रहे होते है, तो कुछ least count बनता है, is it not, ठीक है, अब मानलो, वर्नियर के हर division को, मैं 1 mm से जादा कर देता, जैसे याद है, मैंने 9.9 को 1.9 को 1.9 कर दिया था, तो ऐसे ही अभी, वर्नियर का, मानलो, 20 19 में fit हो रहा होता, और मैं 1-1 mm बढ़ा देता, तो फिर क्या होता, वो 39 में fit होने लगता, is it not, बो, रिपीट कर रहो है, ये बात बहुत ध्यान से सुनना, अगर मानलो, इस वर्नियर की जग है, मेरे पास ऐसा वर्नियर होता, जिसके 20 divisions 19 में fit हो रहे होते, तब कुछ least count बनत 20 mm बढ़ जाती, 20 mm बढ़ जाती न, उसकी length, बोलो, हर division अगर 1 mm बढ़ा होगा, तो टोटल लेंक कितनी बढ़ देगी, तो 20 mm बढ़ गया है, पहले 19 mm मार्क से match हो रहा है, अभी 39 mm से मार्क से match हो लेगा, बोलो, समझ में आरी है बात कि नहीं, तो क्या ये तुम लोग realize कर कि ये वाला जो वर्नियर है, इसका least count वही होगा, जो 20 divisions 19 में फिटोते तो वर्नियर होता, तो जो least count होता, ये चीज़ realize हो रही है कि नहीं, नहीं realize हो रही है, तो फिर मैं और further discuss करता हूं, इसको, या सबसे पहले यही निगालो कि अगर मालो 2019 में फिटोते तो क्या least count होता, अगर 20 divisions 19 में फिटोते तो क्या least count होता है, यानि 0.05 mm हो जाता है, अगर वर्नियर के 20 divisions 19 में फिटोते है, तो हर वर्नियर डिविशन कितना हो जाता, 19 mm divided by 20, 19 by 20 कितना होता है हमारा, 0.95 होता है, 19 by 20, तो वर्नियर एक्षिंग्स तो मेरी 0.95, 0.95, 0.95, 0.95 पे चल रही होती ह जाक अगर वर्नियर के 20, main scale के 19 में fit oh रही होते हैं, तो वर्नियर एक्षिंग्स कितने होती? 0.95, 0.95, 0.95 के gap पे होती है, और main scale के hayhings कहां पे होती? 11 mm पे तो वर्नियर का 0.95 से कितना बीचे, 0.05 पीचे, अगला mark कितना बीचे होगा, very 0.15 पेचे होगा पेचे हो सक्षान से आगे बढ़ा दिया तो क्या होगा अगले मार्क से जितना पीछे होगा वो तो उतना पीछे ओगा ना 0.95 करो या 1.95 करो 2.95 करो या 3.95 करो वर्किंग एक ही जैसे रहेगी समझ में आई बात के लिए तो अगर 20 में से के 20 डिविजन में नाइटीन में फिट और तो कुछ लिस्ट इंद होता अब मैं क्या बोल रहा हूं इसके 20 डिविजन थर्टीन में में रहे हैं तो भी क्यारों कि वह लिस्ट कांट होगा क्यों कि 1.95 अगर मेरा हो गया division का साइज कितना हो गया 1.95 कितने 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 हो जाएगा 1.95 इंट टुएंटी करोगे तो 1.95 तो वर्नियर के 20 divisions 39 में fit करो तो इसकी भी वर्किंग वैसी होगी जैसी वर्नियर के 20 divisions किसमें fit करो 19 में fit करो समझ में आई बात की नहीं बोलो इसका मतलब क्या है इसका भी लीस्ट काउंट वही होगा वह होगा वह होगा 20 उसके 20 में बहलेगो तो इसका क्या आगे answer हम लोगगा हो इसका 05 में अगया इसका 1 mm तो 1 mm और 1.95 mm का GCD क्या होगा ? 0.05 mm होगा is it not ? GCD निकालना आते हैं न सबको 1 mm और 1.95 mm यह ऐसा यह जैसे 100 mm में कनवर्ट कर लो तो 100 और 195 होगा जैसे हमें GCD निकालना है तो वह 5 आ जाएगा न जैसे 100 और 195 का निकाल होगा तो इसी तरह से 1 mm और 1.95 mm और 1 mm का GCD क्या होगा ? 0.05 तो हम GCD से भी निकाल सकते हैं और अधरवाइस इसको हम स्टैंडर्ड वर्नियर में कनवर्ट कर सकते हैं तो इस तरह है क्यों होगे ? जनरली एक mm का जब डिफ्रेंस होता तो स्टैंडर्ड वर्नियर है और उसमें लीस्ट कांट सीधे क्या जब एक mm का डिफ्रेंस है ध्यान रखना हमेशा यह ट्रू नहीं है यह कब ट्रू है जब 10 में 9 फिट हो 20 में 19 फिट हो 50 में 49 फिट हो 30 में 29 फिट हो जब भी इस तरह का दिख रहा है तब लीस्ट कांट क्या हो जाएगा सिंप्ली वर्नियर स्केल डिविजन माइनस में स्क काम चलाएंगे समझ में आई बात के नहीं ठीक है क्लियर है यह सभी को ठीक है ओके तो अभी थोड़ा से हम लोग प्राक्टेस करते हैं यह मेरे पास एक वर्नियर है तो अभी इसके अंदर सबसे पहले तो सोचो कि इसका लीस्ट काउंट क्या होगा एक मिंद इसको मैं से देखते तो इसके 20 डिवीजन जो है वो में स्केल के 39 से माच कर रहे तिक रहे जरूनी जीरो से 0 मैच करके दिखाया वह तो देख सकते इस तो 20 इन 39 वाला ठीक है तो इसका लीस्ट काउंट तो कितना होगे 05 mm होगे इसका लीस्ट काउंट ठीक है और हां तो अब फिर इ तो यह स्टैंडर्ट वर्नियर यह तो इसमें हम कैसे देखेंगे इसमें अगर मुझे रीडिंग निकालनी है तो वापस देखोगे कि में स्केल का कौन सा डिवीजन क्रॉस हो गया और फिर वर्नियर का कौन सा डिवीजन मैच कर रहा है तो वर्नियर का जो भी मैचिंग डि क्या होगी रीडिंग सब लोग अपने नोटबुक में लिखो क्या रीडिंग हो नीची है यहां पर प्राई करो इसको इसको मैं जूम कर देता हूं ताकि माचिंग अच्छे से देख सको तो अभी देख सकते हो कौन सा डिविजन माच कर रहा देख लो ठीक है बोलना नहीं अ जो भी है लगता है तो इसमें अगर हम देखें तो देखो जीरो किसको क्रॉस कर गया 21 22 23 तो क्रॉस करी गया ठीक है 23 अमें तो क्रॉस हो गया और माचिंग डिविजन कौन सा दिख रहा है यह एट डिविजन यहां पर दिख रहा है लेकिन एट का मतलब 16 है आक्चुली इस का अंसर होना चे तो देखो 23.80 इसका अंसर आ गया सभी को ठीक है आं जैस्ट वन सेट तो वर्नियर में एरर के साथ में अगर लिखना है तो वर्नियर के जो भी रीडिंग लिखो उसमें प्लस मैनस लीस्ट निविख दो गया ठीक है प्लस मैनस लिस्ट कांड के ब्रावर ह करो क्या रिटेंग अपने नोट बुक में लिखो ठीक है बोलेगा कोई भी नी बस अपनी नोट बुक में लिखना है ओके वो जाएगा तो फिर उसके डिसक्स करते हैं तो मैचिंग निकालने के लिए मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूं अभी तुम लोग देखो और उसके बाद एक डिवीजिन हो रहे तो इसमें बेस्ट मैच वह हो ना इंथ डिवीजन का है ना तो ना इंट डिविजिन का मैच है तो नाइन इन टू.05 करो है यह नहीं सम्थिंग प्लाइक सम्थिंग पॉइंट फॉर फाइव आने वाला रैट अब वो सम्थिंग इन तो यहां पर देखो यह 50 mmrk 5049 और यह 48 तो 48.45 यह हम लोगा रीडिंग हो जाना चाहिए ठीक है चेक कर लेते हैं 48.45 आना चाहिए ठीक है लिट असी हां 48.45 तो समझ में आया है सभी को clear है ठीक है और प्राक्टिस चाहिए या फिर आगे बढ़ सकते हैं पका क्लियर है सभी को और प्राक्टिस को नहीं चाहिए इसमें ठीक है अभी फिर आगे बढ़ते हैं लोग तो अभी वर्नियर का यह कुशन है लेकिन अभी क्या है हमारे मेजर्मेंट के लिए वर्नियर बनाया हुआ है यहां पर सब लोग ध्यान से देखना इसको थोड़ा समय मैंग्निफाइग करते हूं और इसको मैग्निफाइग करके अब एक काम करते हैं यहां पर सब लोग ध्यान से देखना तो मेरे वर्नियर पर कितने डिविजन्स हैं 12 divisions 12 divisions will coincide with 11 divisions 12 वर्नियर divisions are coinciding with 11 main scale divisions ठीके और में scale divisions आडे कितने कितने एक-एक डिगरी के division तो हमारा यह कितना हो जाएगा क्या रिखते हैं इसका वर्नियर का एक कितना हो जाएगा वन डिगरी डिवाइट बैट वह जाएगा एक एक डिविशन वन डिवाइट वैट पर होगा ठीक है नहीं और उसका एक डिगरी पर है यानि 1 12th अगर एडवांस करेगा तो फिर अगला अगला डिविशन माच करते जाएगा इस इत ना समझ में आ रही बात की नहीं दो जीरो से जीरो कोईसाइट कर रहा है तो यह सब्सक्राइब का फ्रमेंच यह 11 में स्केल डिविशन से को इंसाइट कर रहें ठीक है तो वर्णियर के कहां पर होंगे डिविशन तो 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 एलेवन ट्वेल्ट ऑफ डिगरी फिट फिट ट्वेंटी ट्वाइट ट्वेल से एंड सो अन समझगे उसके एलेवन बाइट के मल्टिपल में चलेगा हमारा समझ में आई बात कि नहीं है तो इसका हां चलो इसका लीटांट अभी निकालने के लिए यह अच्छी क्यंको से म सब्सक्राइब करके यहां थिकले हैं यां पर किसी लाइन से स्टान्ट हुआ और आखिरी ट्वेल डिविजन याय तक मैच हो रहा एक्या एस लिए Me नाच हो रही हो तो यहां पर देखो यहां पर वर्नियर पर कितने डिविजिंस हुए वर्नियर का 12 डिविजिन है यह ना में स्केल का समझो यह 0 है तो 1st 2nd 3rd 4th 5th 6th 7th 8th 9th 10th 11th समझ में आ रहा है खुद से काउंट कर लो और जूम करूं क्या और चलो इसको जूम इन और करता है तो अब ध्यान से सब लोग देखू आए सूपिशिएद और भी जूम आउट करूं गया जूब आए सको और जूम इन करता है फो तो थोड़ा लेकिन यह ज़्यादा करके बाहरी चला गया इसको काउंट करो जंगो कितने किको और कोई करें भुझ से कौंट करो इसको ध्यान से सब्सारें मों कि दिआंगो तो यहांप थियांस से गिन'. मैं अभी वर्नियार पर दिख रहा है ये बारा दिविजिन ए वहां दिखते कि में इसको फॉर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. मैं सचने एक, सब्सक्या nhi अपोगें ॔रणिया सब्सक्राइउ सरस्दाउ चन्राइए और जानएए और गन्य सब्सक्राइज आका Стख67ड जालेगर को सब्सक्राइब Leaders मैं उसका और बिचोनी सब्सक्लाइएं कि जहाए हैंlair सचना जोटरि को सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह तब आगे बढ़ूगा इतना सब्सक्राइब इसका यूज करके मैं एक इसको सेट करते हैं और तुम लोग को बताना होगा कि कितना यह है तो लेट मी जस्ट पूट इट समवेर तो लेट मी जस्ट टेक रांडम न्यू बोश्चिन यहां पर सब लोग अभी गैस करो यह कितना हमारा रीडिंग है सब लोग गैस करो इसको अपने नोट बुक में लिखना तो यहां पर अभी ध्यान से देखो सब लोग यहां पर क्या क्रॉस हो चुका है तो यह 30 डिग्री 31 डिग्री 32 डिग्री 32 डिग्री तो क्रॉस हो चुका पूरा और फस्ट माच होते हो तो यहां पर 7 गट्वड डिग्री और हो जाएगा इस इत नॉट तो इसका मतलब इसका अंसर क्या होना चीए 32 होल 7 ग डिग्री अब 7 गट्वाइट कर सकते हो तो उसको 60 से मिल्टिप्लाइए करना पड़ेगा है ना तो इसका अंसर देख लेते हैं अभी शो रिजल्ट करके तो अभी ठीक है अभी थोड़ा सा और प्राक्टिस करते हैं तो यह मेरे पास अभी एक वर्नियर पोजिशन दे रखिए ठीक है तो सबसे पहले तो बताओ इसका लीस्ट काउंट क्या है इसका यहां टेन लिखा हुआ है यह मेरा क्या 58 mm अरक है ठीक है तो यह वही है ट्वेंटी डिविजिंस फिटिंग इन 39 मेंस्केल डिविजिंस विच इक्वालन तो वाट इसमें से 20 माइनस कर दो तो 2019 भी एक जैसा है यह 20 प्लस कर दो तो यह तो वही है जो अभी थोड़ी दिर पहले हम डिसकस कर रहे तो क्या होगया लीस्ट काउंट होगया इसका 05 यहां तक सब को समझ में आया कि नहीं लीस्ट काउंट 05 लियर है तो अभी तुम लोग के स्क्रीन पर दिख रहा है तो अभी यह बताओ अभी इसकी रीडिंग क्या हैगी सब लोग बताओ इसकी रीडिंग कितनी है वाट दा करेक्ट रीडिंग अफ दिस वर्नियर बोलो और यह जो यह राइट वाला जो राइ मेशर करेंगे तो 0-0 के बीच मेशर करते हैं तो राइट वाला जो ब्लू लाइन दिख रहा है यह वर्नियर का जीरो और जो लेफ्ट वाला ब्लू लाइन दिख रहा है में स्केल का जीरो है तो अभी इसकी जो भी रीडिंग तुमारे साब से बनती है वह अपनी नोट हो गया 16 17 17 17 mm क्रॉस हो चुगा हमारा राइट 17.something कितना है उसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा डिवीजन माचिंग देखना पड़ेगा तो यहां पर देखो वर्नियर का एट का हूंता 16 हुआ राइट 16 और 17 दिविजन माच कर रहा है तो 17.05 कितना हो गया 085 हो गया 17.85 आगया हमारा अंसर समझ में है या नहीं ठीक है क्लियर हुआ है सभी को इस एक्जामपल आपसलूटली क्लियर अच्छा जो मैं एक्स वाली वर्नियर की क्वेशन बता रहा था ना वो इससे तुमको बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा एक्चुली मुझे ले ए जहां तक exact matching division है हम हम interested किस reading में हम x में interested है यहां पर additional x नहीं बोला पूरे लेंग्ट को x बोल दिया तो हमारी required length क्या x x plus a is equal to b plus c यहीं वर्नियर equation है समझ मैं ही बात कि नहीं और b plus c थो हमें पता है directly देख लिया coinciding division तक और उसमें से a minus कर दिया अगे बढ़ सकते हैं लोग हां तो अभी हम लोग वर्नियर के अंदर कुछ complicated questions करने वाले हैं थोड़ा सा challenging questions है तो सब लोग अभी ध्यान से पढ़ो यह question क्या है question हम लोग का है the zero of main scale matches with zero of vernier scale ठीक है जब जब 0 से 0 match कर रहा है तो 9th division of main scale matches with 10 division of vernier यहां पर when word होना चाहिए when missing है तो जब 0 से 0 match कर रहा है तो 9th main scale division 10th vernier से match कर रहा है और कोई match present नहीं है जब उसको slide कर दिया तो यह slide करने का in fact यह figure तुमको दे नहीं रखे ठीक है यह तो solution का part है तो ignore the figure ठीक है तो जब हमने इसको slide कर दिया तो क्या लिखा है 0 of vernier is found between 3rd and 4th division of the main scale and 6th division of vernier matches with x division of main scale और हमें x by 3 की value निकालने है ठीक है तो अभी यह question तुम लोग try करो खुछ से try करो और नहीं तो फिर हम लोग discuss करते हैं कुछ से try करो ignore the solution figure as if you have not seen the figure just focus on the question that's it ठीक है इसको discuss करते है तो अभी यह तो standard vernier है खाली language में focus करो जीरो जो है vernier का 3 और 4 main scale division के बीच में है इसका मतलब reading मेरी 3 point something है और उसके आद यह है तो बिल्कुल standard vernier ना standard vernier है 10 10 vernier 9 main scale में fit हो रहे है तो और 6 match कर रहे है यानि हमारी total reading जो है matching तो total reading हमारी कितनी है 3.6 mm है right जैसे vernier मैंने दिखाया है यहां पर यहां तक total 3.6 mm है ठीक है और उसके आगे जो matching division है उसके आगे तो हमें यह अभी पता करने है कि main scale का कौन सा division match कर रहा हो वहां पर question समझ में आया कि नहीं तो जो matching division है वहां तक उपर वाले distance को और नीचे वाले distance को बराबर कर देते तो मानलो एक्समेसडी के बराबर है तो 3.6 प्लस 6 वी एसडी डाट शुट बीकल टू क्या एक्समेसडी तो बस में स्केल डिविजन तो हमारा वन एम का है तो बस अब इसी question को हमने एक्स के लिए solve कर लिए तो कितना आएगा हमारा एक्समेसडी क्या जाएगा 3.6 प्लस 6 इंटू 0.9 है ना तो एक्समेसडी कितना आ गया 9 में आ गया या एक्स की value क्या हो गई 9 हो गई एक्स भाई 3 पूचा है तो वह हमारा 3 हो गया clear है यह सभी को question absolutely clear आगे बढ़ जकते हैं कोई doubt तो नहीं हाँ take your time अभी ध्यान से सुनना देखो three divisions तो हमारे cross हो चुके है तो three point something है और इसका least count कितना है point one यानि कि six division match कर रहा है तो क्या है point six or होगा कि नहीं बोलो least count अगर point one है first division match कर तो point one हो तो second division match कर तो point हो तो six division match कर रहा है plus six VSD वहां तो होगी ना matching length तो three point six plus point nine into six जो भी है समझ में है कि नहीं और वो x main scale divisions के बरावर हमने ले लिया तो यह x के लिए हमने solve कर लिया तो x हमारा 9 आ गया ठीक है तो x by 3 हमारा 3 आ गया समझ में है या नहीं ठीक है अगले question पर चल सकते ना एकदम crystal clear यह question ठीक है now this one is a very tricky question तो सब लोग अभी ध्यान से बाड़ो बहुत सारी language है समझना पड़ेगा तो टेक यू ताइम पर comprehending so I'll pause it and you can comprehend and then you can try this first figure में अगर ध्यान से देखोगे तो यह 7th division matching ले सकते हो 7th division best match कर रहा है I'm not sure तुमारा screen पे इतना resolution है की नहीं पर यहां पर 7th division मेरे को best matching दिख रहा है तुम लोगों को भी दिख रहा होगा पता चल रहा है 7th division best matching है और second figure में कौन सा division match कर रहा है सबसे अच्छा best matching fifth division दिख रहा है तो यह information use कर लो मैंने matching division तो मैं बता दिया तो resolution किता की दिक्तत नहों अब अब पताओ 0 error कितनी है और length जो being measured है वह length कितनी है तो यह तो नॉर्मल वर्नियर है देखो 10 division 9 में कोइंसाइड कर रहे है और यह आगे क्या बोल रहा है 10th division अच्छा नहीं रेट्रोग्रेड ही है यह वर्नियर देखो क्या लिख लिखा है इन रहे है तो रेट्रोग्रेड वर्नियर में क्या करते है राइट वाला देखते है में स्केल का वर्नियर के 0 से राइट में कौन सा reading पड़ रहा है तो यहां पर देखो अभी है तो इसमें negative 0 अब 0 निकालना है हमको तो क्या करते है राइट में reading लोगे तो क्या है यह जीरो आजएगी reading है ना राइट वाली reading में स्केल की reading कितनी हो गई 0 उसमें सब्ट्राट कितना है सेवन्स डिविजन माच कर रहा है तो पॉइंट सब्ट्राट करेंगे तो इसका अंतलब 0 Color कितनी आ गई मेरी माइनस गुट्फद सेवन-स्ट ये जो हमने लिखा इन क्याश्म स्मांट PER 247 तो सभब यह मार्निशूड तो absolute value थीक ए व्लें rocky जो उसका मंधेर 19 talented .7 तो तो रेट्रोग्रेड वर्णियर की या तो standard theory लगा तो गर्णियर का logic लगा दो तो रेट्रोग्रेड की हम standard theory देखें जब अधिवाला division देखें और subtract करतें तो यहांपर यह जो है वर्णियर का 0 यहांपर यह वाली लाइन दिख रही है तो 0,-7 यानि मेरी 0,-7 यह तो हो गया करना दूसरा तरीका क्या है दूसरा अभी ध्यान से देखो दूसरे तरीके में मेरे को आधिक से असे नहीं embed करते यहना से लेकर्व और यह यहां से यहां पर कोईंसाइट कर रहा है तो यह कौन सा division कोई साइट कर रहा है, बोलो, main scale का कौन सा है, main scale का भी 7th है, तो x plus 7 main scale divisions, ठीक है, x plus 7 main scale division हुआ कि नहीं, बोलो, that is equal to how much, that is equal to, यहाँ पे vernier के किते division हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, it is equal to 7 VSD, समझ मैं है, vernier की equations है, x plus 7 main scale divisions is equal to 7 vernier scale divisions, समझ मैं है कि नहीं, तो बस इसी equation को हमने solve कर दिया, तो x plus 7 MSD is equal to 7 VSD, तो इसी से x के लिए solve किया, तो x कितना आ गया मेरा, x आ गया 7 into what, VSD 1.1 mm का है, और MSD मेरा 1 mm का है, 7 into 1.1 minus 1, तो यह क्या आ गया, 0.7 mm आ गया x, ठीक है, तो यह magnitude x का या नहीं, तो 0 error तो negative है न, क्योंकि 0 मेरा left की side पर पढ़ रहा है, तो इसलिए मेरा 0 error कितना हो गया, minus 0.7, crystal layer हुआ यह सभी को अभी, सभी को आया, यह समझ में एक तम, ठीक है, अच्छा, अभी, अब हमको इसकी reading पता लगानी है, तो assuming no 0 error, तो reading कितनी है, तो second वाला जो scale है, उसको magnify किया है, यहाँ पर, यह वाला जो region है, इसको मैंने magnify कर गए, इस figure में present किया हुआ, तो इस figure में अगर हम देखे हैं, तो क्या हो रहा है, देखो, अब standard retrograde vernier की theory लगाते हैं, या वापस vernier principle लगाते हैं, तो 2 में से कुछ भी करो, ठीक है, तो मैं आभी standard retrograde का लगा रहा हूँ, vernier equation से भी करी सकते हो, तो standard retrograde vernier के हिसाब से, 11 और यह 12, तो main scale reading तो कोई 12, 12 में से कुछ subtract करेंगे हैं, समझ में आरी बात के लिए, यह 11 की line हो गई, यह 12 की line हो गई, तो vernier के 0 के right में कौन सा division पढ़ रहा है, main scale का, 12 division पढ़ रहा है, तो retrograde में right देखते हैं, और उसमें से subtract करते हैं कुछ, तो 12 में से कुछ subtract करना है, तो अभी कौन सा division मैच कर रहा है, मेरा 5th division मैच कर रहा है, तो 12 में से मुझे क्या minus करना पड़ेगा, 12 mm में से 0.5 mm मेरे को minus करना पड़ेगा, तो क्या हो गई reading, 11.5 mm हो गई reading, is it not, अगर कोई 0 error नहीं होती, तो यह link कितनी होती, 11.5 mm, लेकि 0 error है, और error subtract की जाती है हमारी, ठीक है, तो normal तरह से reading इसकी 11.5 mm है, इसमें से 0 error subtract करेंगे, तो 11.5 minus minus 0.7, so that becomes how much, 12.2 mm, समझ में आई बात के नहीं, ठीक है, तो यह 12.2 mm हमारा final answer आगया, बाकि algorithm लगाने है, तो algorithm भी लगा सकते हो, matching division तक तक तुम्हें देखना है, तो क्या करोगे, यहाँ पे extra length है, यह x मान ली तुमने, ठीक है, तो क्या किया मैंने, तो यह total length, यह यहाँ पे, ठीक है, तो y plus 5 VSD is equal to, अभी main scale का यह 17 mm है, तो y plus 5 VSD is equal to 17 mm, समझ में आई बात के नहीं, total length, vernier के 0 तक मैंने y मान ला, y क्या आगे matching division तक, 5 vernier divisions और है, तो y plus 5 VSD is equal to 17 mm, समझ में आया कि नहीं, तो उससे भी हम कर सकते है, उससे, फिर y के value के आगे, 17 mm, मैनस 5.5, वही सेम आगे है, तुमारा 11.5, लेकिन क्या यह assuming no zero error है, आप zero error है, इसमें सब्ट्राक करतेंगे, तो 12.2 mm, चाहिए algorithm लगा के कर लो, या फिर standard जो हमारी retrograde खेल है, उससे भी हम लोग कर सकते है, clear हुआ यह सभी को, absolutely clear, आगे बढ़ सकते हम लोग, ठीक है, now this one is a real tricky example, हमारे पास, और 10 division vernier scale के, 4 main scale division के बराबर है, ठीक है, non standard है, 10 vernier scale divisions is equal to 4 main scale divisions, actually इसको हम चाहें, तो 10 में 4 है, तो 5 में 2 भी कर सकते है, co prime अगर बनाना है, तो एक ही बात होती है, तो क्या है, 10 VSD is equal to 4 MSD, ठीक है, और इस figure में 0 error और measurement दिखाया है, तो 0 error के लिए यह figure बना रख है, तो इनको zoom करके नीचे, magnified view दिया हुआ है हमको, ठीक है, magnified views दे रखे हैं इनके, ओके, और क्या दिया है, इन्दा 0 error, 5th division and 10th division are coinciding, 5th division और 10th division coincide कर रहे हैं, अब co prime नहीं होंगे न, numbers तो हमेशा 2-2 divisions coincide करेंगे, is it not, क्योंकि 10 में 4 का हमला 5 में 2 है, तो वो cycle repeat होना समझे है कि नहीं, जब भी co prime नहीं होंगे, main scale और vernier scale के तो फिर 2-2 divisions या 3-3 depend करता है, इसको 3 से multiply करता है, 4 division आगे match करना शुरू है, cycle repeat हो जाएगी हो, right, LCM के साब से, हाँ, तो 5th division और 10 division vernier के coincide कर रहे है, 1 mm और 3 mm mark से, main scale पे, और जो measurement है, उसमें दे रखा है, 2nd और 7th division match कर रहे है, ठीक है, 23 mm mark और 25 mm mark main scale पे, उससे match कर रहे है, हमारे कौन से, 2nd और 7th division, तो अभी हमको length report करनी है, with due regard to the error, हमको इसका अलग है, पहले तो error estimate करनी पड़ेगी, 0 error कितनी है, ठीक है, और उसके बाद फिर measured value को हमें, निकालना पड़ेगा, और उसमें से 0 error subtract करनी पड है, 0 error निकालनी हमको, तो यह magnified view देखो, सब लोग ध्यान से, तो इसमें क्या दिख रहे है हमको, तो 0 error मेरी कितनी है, ध्यान से देखना, यह मेरी 0 error है, जो vernier का 0 है, और main scale का 0 है, इनके बीच में जो gap है, यह मेरी 0 error है, यह मुझे estimate करनी है, ठीक है, तो यह कैसे estimate करेंगे यह main scale का first division हो गया, right, main scale का first division ही बोला था, इन्होंने क्या बोला था, question में बोल रखका है, main scale का first division ही बोला हो था, तो x plus 1 VSD बोल दो, या फिर यहां तक लेना है, x plus 3 MSD ले लो, यहां तक लेना, x plus 3 MSD is equal to, कितना हो जाएगा, हमारा यहां तक, जो matching है, यहां तक कितना हो ज तो यही क्या लिगा 10 VSD 4 mm तो VSD तो सबसे निकाल लिए टीक है 10 VSD कितना है हमारा 4 MSD के वरावर तो VSD मेरा 0.4 mm हो गया अब negative 0 error को X mm निकाल लिए तो 5th VSD जो है मेरा first MSD से coincide कर रहा है ठीक है मैंने पहले वाला का ले लिए वाले को भी ले सकते थे तो इसका मतलब क्या होगा एक्स प्लस 1 MSD वो उपर से हमने लेंग्स ले लिए तार इस इकल टू 5 VSD समझ में आई यह एक्वेशन वर्नियर वाली यह अब इसका यूज करके एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरी वान अम आ गई ठीक है तो इसका अनलब सब्सक्राइब करें 25 ऐसे तो आप मान लेका ऐसे रीडिंग वाय मैरी रीडिंग को वाय मान लिया अब वापस सब्सक्राइब तो यह तो वो रीडिंग है अगर कोई 0 नहीं होती लेकिन 0 मेरी कितनी है सब्सक्राइब तो प्लस मैनली आंसर हो जाएगा ठीक है तो फाइनल आंसर इस 23.2 प्लस मैनस 0.21 एंगे आगे बढ़ सकते हैं अब है अच्य यहां पर एक में जबकि वो अगर कैल्कुलेट करोगे तो 0.6 mm आ जाएगा ठीक है लेकिन जो नॉर्मल दस में नौ बीस में उन्नेस चालिस में उन्तालेस पचास में उन्चास यह सब है सो में निया में यह सब में यह यह बराबर होंगे वर्नियर कॉंस्टेंट और लीस काउंट बराबर वर्नियर सकेल पर विसटो के विर्थी जिए थिन संटीक है विए वन दर लेन नथिक पूर्टीटेंट के जोस्टोफ में सकेल लाइज बिटून रस दिविशन ऑफर नहीं दिविशन अट वर्नियर सकेल तो जिरो एड फॉस्टेव की नेगटिव है बोलो नेगटिव जि one of the main scale divisions 15 division exactly coincide कर रहा है ठीक है जब jaws में कुछ भी नहीं है तो ओके फिर क्या किया when zero of the vernier is matched with zero of main scale 20th division of vernier exactly coincides with 25th division of main scale यह important information है अब हमने क्या किया zero को zero से coincide कराया तो vernier का 20th mark है वो main scale के 25th division से match कर रहा है तो यह हमारी important information है यानि की 20 VSD is equal to 25 MSD 20 VSD is equal to 25 MSD यहां पर हमको बोल दिया question ओके to measure the side of a cuboid it is kept between the jaws of vernier calipers and it is now observed that 18th division of vernier exactly coincides with 32nd division of the main scale 18th vernier 32nd main scale से coincide कर रहा है ताव इसमें कुछ भी standard theory मत लगाना वर्नियर equation लेकिन हमेशा लगाई सकते तो common sense से इसको proceed करते जाएंगे systematically proceed करोगे answer आये लिए तो अभी क्या है हमको इन सब चीजों पर comment करना है least count vernier scale का कितना है zero error कितना है side of cuboid कितना है यह सब चीजों पर पहली statement से कि जब कुछ भी नहीं डाला तो क्या है zero main scale का sandwiched है किसके बीच में zero of the zero and first division of vernier scale इसका मतलब क्या main scale का जो zero उसके दोनों तरफ vernier का एक zero mark कितर है और first mark कितर है इसका इतना पक्का है कि जो हमारी zero error है वो one VSD से छोटी होनी चीए यह important information है इससे एक inequality हम लोग बनाएंगे ता समझ में आए कि नहीं ठीक है और आगे देखो कि तो दूसरी statement कि है 20 VSD जो है 25 MSD के बराबर हो गया तो इसका तब 1 VSD क्या हो गया 20 VSD 25 MSD तो 1 VSD कितना हो गया 1.25 mm 25.20 कर दिया तो हर एक VSD मेरा 1.25 mm है अब मानलो negative zero error मेरा X है तो अब और हमें यह नहीं पता कि main scale का कौन सा division coincide कर रहा था यह बुल रहा है कि जब पूरे जोस लोज रहे तो पोई division coincide कर रहे है तो क्या लिखा है zero of main scale lies between zero first one division and 15th division vernier का है it coincides with one of main scale division तो हमें यह नहीं पता कि 15 division कौन से main scale division से coincide कर रहे है यह यह नहीं गिभेन है ठीक है मुझे यह नहीं पता लेकिन vernier का 15 तो मान लेते है नहीं से match कर रहा है main scale के ठीक है मालूम नहीं मुझे n कितना है बड़ equation मना के निकल आएगा देखते हैं तो हम क्या बोल सकते हैं तो x तो मेरा zero error का magnitude हो गया plus n msd समझ में आ रहे है mind में figure है न x negative zero error वाला तो x plus n msd यानि x कितना है vernier के zero से main scale के zero तक का length plus n msd यो n msd match कर रहे है तो यह तो उपर से होगा यह मारी length and this should be equal to 15 vsd equation समझ में आई ना यह vernier वाली इससे मेरे पास अच्छ एन मेरे पास unknown है लेकिन मुझे यह पता है कि x जो है 1.25 m से छोटा और 0 से बढ़ा है is it not जो मेरी zero है रहा है वो one vsd से छोटी है और जीरो से बढ़ी है तो x की मेरे को range पता और यह भी पता कि n एक integer है तो इस constant से n की एक unique value निकल के आएगी मेरे पास समझ में आई बात कि नहीं तो x मेरा कितना हो गया देखो हां तो x कितना हो अहां x प्लस यह तो अब n जो है unknown है लेकिन हमें पता है x जो है 1.25 से छोटा है और 0 से बढ़ा है तो इसका use करके मेरे पास n की value आजाएगी तो x मेरा कितना हुआ देखो x हो गया 15 vsd minus nmsd ठीक है इसको calculate किया तो 15 into 1.25 minus n which is 18.75 minus n ठीक है अब यह जो value 18.75 minus n is less than 1.25 and 18.75 minus n is greater than 0 ठीक है तो इसका मतलब किया n एक इंटीजर है जो sandwiched है किसके बीच में 17.5 और 18.75 के बीच में sandwiched integer है तो उससे मेरे पास क्या आ गया n की value कितनी आ गई 18 आ गई समझ में आया n is equal to 18 आ गया अब 0 error मिल जाएगी तो n आ गया तो बस अब x के x निकालना है तो x की value 15 vsd minus 18msd हो गई यहां पर देखो समझ में आ रहा है कि नहीं is it making sense ठीक है समझ में आ रहा है न तो बस तो 0 error कितनी आ गई मेरी magnitude आया in fact 0 error है तो negative magnitude उसका कितना आ गया 0.75 यहां तक सब के ल क्या बोल रहा है जब मैंने एक क्यूबॉइट को डाला है इस वर्नियर क्यालिपर में तो क्या बोल रहा है तो 20th वर्नियर डिविजिन 25th में से मैच कर रहा है ठीक है तो क्यूबॉइट की side length निकालने है तो क्यूबॉइट की side length y मान लो तो y plus कितना vsd 20 vsd is equal to 25msd normal reading अभी the side of qpy तो y plus 18 एक सेट एक सेट वन सेट है यह 18 vsd तो हमारा कुछ 30 सेट से मैचिंग कुछ बोला है कि है नहीं हाँ आगे की बात क्या है जब हमने क्यूबॉइट को डाला है तो 18 वर्नियर डिवीजिन 30 से मैच कर रहा है तो अभी जब क्यूबॉइट को डाला है तो 18 वर्नि अगर य है तो y plus 18 VSD होगा वहां मैचिंग डिवीजन तक तो y plus 18 VSD should be equal to what 32 MSD तो VSD वगरा सब कुछ तो पता यह बस आप इस equation से y के लिए हम solve कर लेंगे तो तो क्या लिखा हमने तो y plus 18 VSD is equal to 32 mm क्योंकि main scale division तो 1 mm इच दे रखा है इससे मेरे पास y की value क्या आ गई y आ गया मेरे पास 32 mm माइनस 18 इंटू वर्नियर्स के division कितना 1.25 तो मेरे पास यह कितना आ गया 9.5 अगया ठीक है बट यह तो अब यह कुछ अब यह कुछ अब हो गया यह कुछ अब ही को आप्सलूटली क्लियर्स तीक है अब इसके बाद फिर अगले question पर चलते हैं ठीक है सब लोग पढ़ो यह question कॉंप्रियंट करने को शुश करो तो क्या लिखा है हमारे पास में स्केल ऑफ वर्नियर का लीस काउंट 1 mm है ठीक है और वर्नियर को आठ डिवीजन में डिवाइड किया है जो की चहां में स्केल डिवीजन से कोइंसाइट कर रहे है थे एड विसी स्पील टू 6 mm है इसका मतब राइट तो वन विसी क्या हो जाएगा शिक्स भाइट या नी कि 3 बाई 4 mm 0.75 mm का हमारा PSD है इसका अब अब क्या किया वें जॉद इस्ट्रूमें टाची चेदर जिरो वर्नियर कोई सब्सक्राइब इसका अब क्या कोई जिरो अरॉर नियुमारे इस्ट्रूमेंट में देर इस नो जिरो एरॉर ओके रॉड इस जिरो वर्नियर स्केल लाइस जस्ट्रूमेंट इसका अंदब क्या 45 mm प्लस सम्थिंग है इसका अंदब क्या 45 mm प्लस सम्थिंग होना चाहिए और सेवन दिविजिन और वर्नियर स्केल कोईंसाइट विधा में इसकेल दिविजिन तो सेवन दिविजिन एग्जाटली कोईंसाइट कर रहा हमारा ठीक है तो तो रॉड की लेंट कितनी होगी ठीक है तो अन्नोन पार्ट है कुछ 45 यह मीं तो पक्का हाई है हमारा 45 अन्नोन पार्ट यह लेंक्स का वह हमान लेते हैं एक से तो 45 प्लस एक्स और कोईंसाइटिंग पॉइंट तक कितने सेवन वेस्डी और है तो 45 यह मुझे पता है कि जो एक्स की वालियो वह जीरो से वाने में में के बीच में हो नीच है क्योंकि में स्केल का डिविजिन कित अचा है तो एक्स के लिविजिन दो में स्केल डिविजिन के बीच में पड़ाओ तो आभिस़ी एक्स की वाल्यूज झारू से जोटी हो नी चाहिए तो मुझे प्ता समझ में आईक है कि नी एक्स शूड बीटी बिटीन जीरो एड वन उसका यूज करके मेरे पासन्यू र जाएगी और N के उपर constraint के N has to be an integer तो उसका यूज करके मैं N के लिए solve कर पाऊंगा समझ में आ रहा logic flow क्या है इसका तो यह equation तो standard vernier equation है आप इससे मेरे पास क्या आ जाएगा देखो अच्छा पहले तो VSD निकाल लिए 3 by 4 mm समझ के तो क्योंकि 8 VSD was equal to 6 MSD तो यह 3 by 4 आ गया हमारे पास sorry it should be 6 by 8 मैंने गलती से यहां पर 8 by 6 लिखाए it should be 6 by 8 समझ में आ रहा ना यह यहां पर आगे साही लिखा हुए 3 by 4 तो N की value क्या हो जाएगी मेरी इसी equation को rearrange करोगे तो टो एक्स मेरा कहाँ से न के बीच मेरे एक्स मेरे कहां से कहाँ से 0 से 1 या नी मेरी अनि मेरी n की value है वह 50.25 से 51.25 के बीच में तो क्वाण सा integer sandwich हो अब लो एक्स ऑया समझ में n शुड़ वीकल तो 51 तर अब तो फर हमको तो यह 45 MSD प्लस X की वाल्यू निकाल नहीं है एक्स तो बस छोड़ा चा पार्ट था न टोटल लेंक तो मारी 45 MSD प्लस X है तो 45 MSD प्लस X क्या हो जाएगा अब इसी एक्विशन से हमारे पास 45 MSD प्लस X के लिए क्या करोगे तो 51 MSD माइनस 7 VSD तो वही कर दिया 51 MSD माइनस 7 VSD तो यह क्या आगया 51-7 x 3 x 4 तो यह मेरे पास क्या आगया 45.75 mm ठीक है तो लेंक मेरी कितनी आ गई 45.75 mm क्लियर हुआ है सभी को समझ में आ है आपसलूटली क्लियर आगे बढ़ देखते हैं लोग अगले क्वेशन पर चले ठीक है अगला एक्जांपल देखते हैं लोग ओके लास्ट एक्जांपल फर टुडे तो यह वाला क्वेशन पढ़ो देखो क्या बूल रहा है वाली ऑफ इच में स्केल डिविजिन अफ पेर तो वर्णियर प्रिंसपल है क्या मैचिंग डिविजिन तक दो तरह से लेंस लिखने है और पस इसको एक्वेट करके निकालना है तो यहां पे क्या दिया हुए हमको कि जो वर्णियर स्केल डिविजिन से वह एक्स डिविजिन प्वाइं थेजिएं पॉइंग नैं आइब गया, third division 0.85 गया and so on. इस तरह से AP में divisions दिये हमें हमको वर्नियर के, ठीक है? When an object is placed between the jog of वर्नियर calipers, zero of वर्नियर lies between 3.1 cm and 3.2 cm mark, ठीक है? यानि 3.1 cm से तो ज़्याद है हमारा और 3.2 से कम है हमारा reading यह and fourth division of वर्नियर coincides with the main scale division, वर्नियर का चौथा division exactly coincide कर रहे है, तो अभी zero error को ignore कर देना है और हमें reading बतानी है, वर्नियर की reading क्या है, ठीक है? तो यह खुद से try करो, सब लोग नहीं होगा तो फिर हम इसको discuss करते हैं, fairly simple question, खुद से try करो इसको, तो यह वर्नियर principle पे based दी है question, बस यह क्या आपी में है तो क्या फरक पड़ता है, जहां matching division है, वहां तक दोनों रस्तों से हम लेह निकाल लेंगे, दोनों को equate कर देंगे, ठीक है कि नहीं, तो अभी क्या बोल रहे है, जीरो जो है, 31 mm और 32 mm के बीच में पढ़ रहे है, तो 31 mm प्लस something है, ठीक है, तो वह 31 mm something जो है, उसको हम x मान लेते हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा, 31 प्लस x और 4 हमारे divisions वर्नियर के, तो क्या हो जाएगा, 31 प्लस x प्लस 0.95 प्लस 0.9 प्लस 0.85 और प्लस 0.8, समझ में आया कि नहीं, ठीक है, चार वर्नियर divisions एपी में है, तो उन चारों को हमने एड किया, तो कितना हुआ, 31 प्लस x प्लस 0.95 प्लस 0.9 प्लस 0.85 और प्लस 0.8, और इस शुड़ बीकल टू, कुछ exact main scale divisions के बरावर होगा, ठीक है, जानी, nmsd 34.5 प्लस x, और मुझे पता है, x कहां से कहां तक हो सकता है, x जो होगा, 0 से 1 के बीच में ही होगा, ठीक है, तो अगर मेरा, तो 31 प्लस x मेरा क्या आ गया, तो x 0 से 1 के बीच में है, तो इसका मतलब क्या है, n कितना आ गया, n तो 35 आ गया, 0 से 1 के बीच में एक ही integer possibility बनती है, तो n is equal to 35 आ गया मेरा, तो बस 31 प्लस x is equal to 35 mm, तो 35 mm माइनस 3.5 mm, समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है, 31 प्लस x निकालना था, तो इतने पार्ट को में उस साइड लेके चला गया, समझ गया, यह चारों का sum है, जो 3.5 mm है, इन चारों का आट करोगी तो 3.5 mm है, तो फिर इसके मेरे पास क्या आ गई, 31 प्लस x value आ गई, 31.5 mm, ठीक है, तो यह आचली centimeter में पूछा था, तो इसको हम कर सकते is equal to 3.15 cm, यह हमारा answer आ गया, ठीक है, समझ में आया सभी को, वर्नियर, ठीक है, तो ठीक है, मेरे को लगता है, मेरी मेहनत का, मतलब, फायदा हुआ कुछ, ठीक है, टाइम बहुत लगा बनाने में, बट I am sure, वर्नियर में confidence कुछ आया होगा, और वर्नियर का concept एकदम crystal clear होग Thank you, thank you very much